H O L W D presenting Triptych episode one. Series की शुरुआत में हमें एलेदा नाम की लड़की दिखाई जाती है। एलेदा गन लेकर बिल्डिंग में घुस जाती है। वहाँ पे दो लोगों को शूट करने के बाद वो साइकेट्रिस्ट के पास जाती है। साइकेट्रिस्ट को गन पॉइंट पे लेके एलेदा वहाँ से निकलने के लिए बोलती है, लेकिन तब तक वहाँ पे पुलिस भी आ जाती है और अब एलेदा साइकेट्रिस्ट को लेकर छत पे चली जाती है और अब छत पे फायरिंग होना शुरू हो जाता है, जहाँ पे साइकेट्रिस्ट और एलेदा दोनों घायल हो जाते हैं। और अब वहाँ पे फॉरेंसिक डिपार्टमेंट वाले आ जाते हैं, जिसमें से रेबेका नाम की लड़की को ऊपर जाँच करने के लिए भेजा जाता है। रेबेका ये देखकर शॉक्ड हो जाती है कि जो लड़की घायल पड़ी होती है बिल्कुल हूबहू इसके जैसी होती है। रेबेका को डबल झटका तब लगता है जब एलेदा बोलती है, रेबेका तुम हो। रेबिका एलेदा से पूछती है, क्या तुम मुझे जानती हो? तभी वहाँ पे वो ऑफिसर आ जाता है। वो बोलता है रेबिका से, क्या तुम दोनों पहले मिले हो? रेबिका बताती है, नहीं है, मैं इससे पहली बार मिल रही हूँ। नेक्स्ट शॉट में हम देखते हैं कि रेबिका और कमांडर सोलाना आपस में बात कर रहे होते हैं। रेबिका उनसे बोलती है कि मुझे उससे होश में आने के बाद मिलना है। कमांडर सोलाना बोलते हैं कि नहीं, परमिशन नहीं मिल पाएगी। तभी उनके पास एक ऑफिसर आता है। वो बोलता है, कमांडर सोलाना विक्टिम के हस्बैंड आए हैं, इन्वेस्टिगेशन के लिए वो आपसे मिलना चाहते हैं। और अब रेबिका ऑफिसर के विदाउट परमिशन ही एलिजा से मिलने चली जाती है हॉस्पिटल में। नेक्स्ट शॉट में देखते हैं कि Aleida Trujano की फोटो रेबिका अपनी माँ को दिखाती है और पूछती है कि क्या आप मुझसे कुछ छुपा रही हैं, क्योंकि इसका बर्थडे भी मेरे साथ ही आता है। और अब इन दोनों में आर्गुमेंट होना शुरू हो जाता है। साथ ही रेबिका बताती है कि कल इसे किसी ने गोली मार के घायल कर दिया है और ये हॉस्पिटल में है, तो आप मुझे पूरा सच बताइए, क्या मेरी कोई जुड़वा बहन थी? और रेबिका की माँ उसको कुछ नहीं बताती और अब रेबिका वहाँ से चली जाती है। अब रेबिका अपना डीएनए और Aleida Trujano का डीएनए जांच के लिए भेजती है। दूसरी ओर टीवी पर न्यूज़ चल रहा होता है कि Aleida Trujano को किसी ने गोली मारकर घायल कर दिया है और ये न्यूज़ देखकर उसकी माँ काफ़ी इमोशनल हो जाती हैं। अगली सुबह रेबिका एक बार फिर से हॉस्पिटल में जाती है Aleida Trujano से मिलने के लिए, लेकिन जब वो उसके बारे में पूछती है तो वहाँ पर उसका कोई भी रिकॉर्ड नहीं होता है। तभी वहाँ पर ऑफिसर सोलाना आते हैं और वो रेबिका से बताते हैं कि Aleida Trujano मर चुकी है और ये सुनकर रेबिका वहाँ से चली जाती है। अगले शॉट में हम देखते हैं कि ऑफिसर सोलाना केस को क्लोज करने की बात कर रहे होते हैं। रेबिका बोलती है, अभी पूरा इन्वेस्टिगेशन बाकी है और तुम केस क्लोज करने की बात कर रहे हो। ऑफिसर सोलाना रेबिका को कुछ नहीं बताते और ए मीटिंग अटेंड करने के लिए बोलकर वहां से चले जाते हैं। और अब रेबिका ए मीटिंग के लिए चली जाती है, लेकिन ऑफिस में वहाँ कोई नहीं होता, इसलिए रेबिका वहाँ से उस स्पॉट पे जाती है जहाँ पे ये पूरा वारदात हुआ था। और शाम को रेबिका Aleida Trujano के बारे में इंटरनेट पे सर्च मार के देखती है। तभी रेबिका के पास वही बंदा डीएनए रिपोर्ट लेकर आता है और वो बताता है कि तुमने डीएनए में कुछ गड़बड़ी की है या तो फिर किसी आइडेंटिकल ट्विंस का ये डीएनए है, क्योंकि ये दोनों डीएनए बिल्कुल एक जैसे हैं। और ये सुनकर रेबिका एकदम शॉक्ड हो जाती है। वहीं दूसरी ओर हमें Aleida Trujano के हस्बैंड को दिखाया जाता है, जो कि रेबिका को Aleida Trujano के पास हॉस्पिटल में देख लेता है और वो इस बात से टेंशन में होता है कि कहीं ये मेरे दिमाग का वहम तो नहीं है ना। साथ ही हमें पता चलता है कि Aleida Trujano multiple personality disorder बीमारी से ग्रसित थी। एक बार फिर से हमें रेबिका को दिखाया जाता है, जो कि ऑफिसर सोलाना के चेंबर से Aleida Trujano के हस्बैंड का डिटेल लेकर वहां से चली जाती है। अगली सुबह रेबिका Aleida Trujano के हस्बैंड का पीछा करना शुरू कर देती है।
Aleida Trujano का हस्बैंड उसका फ्यूनरल करता है, जिसमें रेबिका दूर से ही सब कुछ देख रही होती है और वो काफ़ी इमोशनल हो जाती है और वो ठान लेती है कि अब इस केस का इन्वेस्टिगेशन मैं अकेले करूंगी, चाहे मेरा कोई साथ दे या ना दे। और अब कहानी में ट्विस्ट आता है, रेबिका की तीसरी हमशक्ल दिखाई जाती है जो कि इस फ्यूनरल को वो भी छुप कर देख रही होती है और रेबिका वहां से चली जाती है। इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है। उम्मीद करते हैं कि आपको ये एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और इसका नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।